Hello friends, welcome to JANI TALKS. HP police constable exam से संबंधित दोस्तों ये जो Mock Test है यह सताईस रहने वाला है। अगर इससे पहले की 26 क्लासेस या फिर 26 Mock Test आपने नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। hp police constable नाम से होगी प्लेलिस्ट। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Indian GK, science, HP GK, reasoning, Hindi और इंग्लिश सभी सेक्शन से प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो में अंत तक, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाली है। तो दोस्तों पहले जो हम शुरुआत करेंगे, कुछ एक प्रश्न है रीजनिंग के, तो रीजनिंग के प्रश्न से हम शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न है रीजनिंग का दोस्तों, यह सीरीज़ दी हुई है आपको, आपने बताना है इसमें जो खाली स्थान है वहाँ पर क्या आएगा। तो क्वेश्चन है दोस्तों, the sixteen term of the series three five seven nine eleven is, तो आपने बताना है दोस्तों ये जो श्रृंखला दी हुई है इस तरह आपको ने बताना है जो इसमें जो सोलहवां अंक आएगा वो कौन सा इसके स्थान पर आएगा। सीरीज है दोस्तों तीन पाँच सात नौ और ग्यारह, यानी कि दो दो का डिफरेंस है। तो आपने बताना है जो सोलहवीं टर्म आएगी वो कौन सी आएगी। तो दोस्तों दो दो का डिफरेंस लेके जो सोलहवां पद आएगा इसमें वो आएगा थर्टी थ्री, तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, थर्टी थ्री है इसमें आएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों six seventeen thirty nine seventy two और क्वेश्चन मार्क। तो आपने बताना है दोस्तों ये जो सीरीज़ दी हुई है इसमें अगले स्थान पर क्या आएगा। आपके लिए समय पाँच सेकंड का समय है। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, चलिए। तो दोस्तों इसमें छः और सतारह में ग्यारह का डिफरेंस है और उससे बाद सत्रह और उनतालीस में बाईस का और उनतालीस से बहत्तर में तैंतीस का, तो इससे आगे आएगा चवालीस का, यानी कि दोस्तों ग्यारह का जो पहाड़ा है वो चला हुआ है, इसमें ग्यारह, इसमें जो डबल हो रहा है इनकी, तो यहाँ पर पहले ग्यारह का था, उसके बाद बाईस, उसके बाद तैंतीस, तो आगे आएगा चवालीस का, तो बहत्तर और चवालीस हो गए दोस्तों एक सौ सोलह, ऑप्शन सी सही हो जाएगा एक सौ सोलह। अगला प्रश्न है, if the English alphabet is written in reverse order which one of the following letters will be the fourteenth from the left. तो आपको बताना है दोस्तों यदि अंग्रेजी वर्णमाला को उल्टे क्रम में लिखा जाता है तो निम्न में से कौन सा अक्षर बाएँ से चौदहवां अक्षर होगा। तो आपको उल्टी एबीसी लिखनी है दोस्तों और उसमें आपको बताना है कि कौन सा चौदहवां अक्षर आएगा लेफ्ट से। तो दोस्तों जो हो चौदहवां अंक होगा वो होगा दोस्तों कौन सा अंक होगा, तो इसका ऑप्शन जो डी है दोस्तों वो सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। वो अंक जो होगा दोस्तों वो अंक होगा एम।
दोस्तों हम ज़्यादा डिटेल में प्रश्न को नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा प्रश्न है और वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए हम जल्दी जल्दी से प्रश्न को डिस्कस करेंगे। अगला प्रश्न है, how many meaningful words can be formed from the word gentleman without the changing order of letter. तो आपको बताना है दोस्तों, अक्षरों का क्रम परिवर्तित किए बिना जो जेंटलमैन शब्द है इस, इससे कितने अर्थपूर्ण शब्द बनाए जा सकते हैं। तो दोस्तों इससे बनाए जा सकते हैं तीन अर्थपूर्ण शब्द, मैं आपको बता देता हूँ। एक बनाया जाता है जेंटल और एक बनेगा मी और एक बनेगा मैन। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, तीन शब्द बनाए जा सकते हैं जो मीनिंगफुल हो, जिनका यूज़ होता है। तो दोस्तों आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है, अगर आप hp police constable exam की तैयारी कर रहे हैं और एग्ज़ाम को पहले ही अटैम्प्ट में क्रैक करना चाहते हैं तो दोस्तों जो Pariksha App है वो आपके लिए बेस्ट टेस्ट सीरीज़ लेके आया है। और दोस्तों ये जो बेस्ट टेस्ट सीरीज़ हैं इनकी डिमांड काफ़ी बढ़ रही है, तो इसके जो प्राइजेज़ हैं वो कुछ ही दिनों में बढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप अगर इनकी टेस्ट सीरीज़ को परचेज़ करना चाहते हैं तो जल्दी ही एक दो दिनों में परचेज़ कर लीजिए, वरना आपको बाद में ज़्यादा ज़्यादा पैसे देने पड़ सकते हैं। अगर दोस्तों आप कूपन कोड जानी फिफ्टी यूज़ करते हैं तो इससे आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और ये जो टेस्ट सीरीज़ हैं ये आपको काफ़ी कम कीमत पर अवेलेबल हो जाएंगी। और दोस्तों कुछ एक दिनों में प्राइस मैंने बताया आपको बढ़ने वाले हैं, तो जल्दी से जाइए, जो Pariksha App है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आते हैं अपने प्रश्न पर। अगला पांचवा जो प्रश्न है वो है दोस्तों Himachal_Gk से प्रश्न है, the Masroor temple of Kangra is built in which century. दोस्तों कांगड़ा का जो मसरूर मंदिर था ये किस शताब्दी में निर्मित हुआ आपने बताना है। तो दोस्तों जो कांगड़ा का मसरूर रॉक कट टेम्पल है ये बनाया गया था आठवीं शताब्दी में, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ये बनाया गया था कश्मीर के राजा ललितादित्य के द्वारा। अगला प्रश्न है, who started the Shivratri fair of Mandi. Mandi का शिवरात्रि मेला किसने प्रारंभ किया? दोस्तों जो मंडी का शिवरात्रि मेला था ये प्रारंभ किया था अजबर सेन ने, ऑप्शन डी सही हो जाएगा पंद्रह सौ सत्ताईस में। आप सभी को दोस्तों एडवांस में हैप्पी शिवरात्रि। अगला प्रश्न है, आर्य हिमाचल में कहाँ से आए थे? तो दोस्तों ये आए थे सेंट्रल एशिया से, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, सेंट्रल एशिया। अगला प्रश्न है, आठवां प्रश्न जो है दोस्तों ये प्रश्न हिस्ट्री से है। प्रश्न है, the Nawab Wazir of Awadh was defeated in सत्रह सौ चौंसठ इन द बैटल ऑफ। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर की लड़ाई हुई थी। दोस्तों सत्रह सौ चौंसठ में अवध के जो नवाब थे वह बक्सर के युद्ध में पराजित हुए थे, ऑप्शन बी सही हो जाएगा बक्सर। अगला प्रश्न है, in whose viceroyalty was the Rowlatt Act passed. किसके वायसराय काल में रॉलेट एक्ट पारित हुआ? तो दोस्तों जो रॉलेट एक्ट था यह उन्नीस सौ उन्नीस में पारित हुआ था और उस समय जो वायसराय थे वो थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ऑप्शन सी सही हो जाएगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड।
अगला प्रश्न है, in which year did the British government announce for the first time dominion status as the goal of Indian political developments? किस वर्ष ब्रिटिश सरकार ने भारतीय राजनीतिक विकास के लक्ष्य के रूप में डोमिनियन स्टेटस की प्रथम बार घोषणा की? तो दोस्तों ये करी गई थी ब्रिटिश सरकार के द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। लेकिन दोस्तों भारत ने जब ये उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन हुआ था तो भारत ने पूर्ण स्वराज की मांग रखी थी और इसको ठुकरा दिया था। अगला प्रश्न है, who coined the slogan Inquilab Zindabad? Inquilab Zindabad का नारा किसने दिया? तो दोस्तों ये दिया था हसरत मोहानी ने, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और इसको बाद में जो पॉपुलर किया वो किया भगत सिंह ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये जो प्रश्न है और हिंदी और इंग्लिश से है। प्रश्न है, I am grateful dash dash my grandfather for teaching me mathematics. दोस्तों ग्रेटफुल के साथ टू का प्रयोग किया जाएगा। I am grateful to my grandfather for teaching me mathematics, option A जो है वो सही हो जाएगा टू। अगला प्रश्न है, antonym of the word facilitate. तो आपको जो वर्ड दिया हुआ है फैसिलिटेट, इसका एंटोनिम बताना है। तो दोस्तों जो वर्ड है फैसिलिटेट, इसका अर्थ होता है आसान या सुगम बनाना। तो ऑप्शन ए इसका सही एंटोनिम हो जाएगा टू हिंडर यानी कि बाधा उत्पन्न करना। अगर दोस्तों वीडियो आपको फास्ट लग रही है तो आप इसको थोड़ा सा स्लो मोड में कर सकते हैं, नॉर्मल से वन पॉइंट सॉरी हाँ नॉर्मल से जीरो पॉइंट सेवन फाइव पर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, ईडियम दी हुई है आपको, इसका आपने सही मीनिंग बताना है। To be on the carpet, तो आपने इसका सही मीनिंग बताना है। तो दोस्तों इसका जो सही मीनिंग होगा वो होगा अंडर कंसिडरेशन, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आपने नरेंद्र में बताना है कौन सा समास है, नरेंद्र शब्द में कौन सा समास है। तो दोस्तों जो नरेंद्र शब्द है इसमें समास है तत्पुरुष समास, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और दोस्तों आपको पता है जो तत्पुरुष समास है इसमें कारक का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, जिसका अभिनय किया गया हो उसके लिए आपने एक शब्द बताना है। तो दोस्तों जिसके लिए जिसके लिए अभिनय किया गया हो उसको उसको कहा जाता है अभिनीत, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा अभिनीत। अगला प्रश्न है, आंसू पोंछना मुहावरे का अर्थ आपने बताना है, क्या होता है आंसू पोंछना मुहावरे का अर्थ। तो आंसू पोंछना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा ढांढस देना, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा ढांढस देना। अगला प्रश्न है दोस्तों, तो दोस्तों ये जो अगले प्रश्न है दो प्रश्न ये हैं दोस्तों रीजनिंग से। तो प्रश्न है दोस्तों, if glossary is coded as nine seven five three three five six two and geography is coded as nine one five nine six eight four zero two, then geology can be coded as. दोस्तों काफ़ी आसान प्रश्न है। अगर ग्लोसरी को दोस्तों इस तरह लिखा जाता है तो आपने बताना है जियोग्राफी तो जियोलॉजी जो है उसको किस तरह लिखा जाएगा? तो दोस्तों इसमें जी को दोस्तों नाइन से डिनोट किया गया है तो नाइन आ जाएगा। ई को दोस्तों इसमें वन से डिनोट किया गया है और ओ को फाइव से और एल को दोस्तों सेवन से और ओ को फाइव से और जी जो है उसको नाइन से और बाई जो है उसको टू से, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा nine one five seven five nine two, option B सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, if Neena says Anita's father Raman is the only son of my father in law Mahipal, then how is Bindu who is the sister of Anita related to Mahipal. तो नीना कहती है दोस्तों, अनीता के पिता रमन मेरे जो ससुर हैं महिपाल के एकमात्र पुत्र हैं, तो बिंदु जो अनीता की बहन है महिपाल से किस प्रकार संबंधित है। अगर दोस्तों जो महिपाल है वो हो अ, अनी, अनी, अनीता के ए, जो अमित अनीता के पिता जो रामन हैं तो दोस्तों वो ससुर हैं और महिपाल के वो एकमात्र पुत्र हैं, तो इससे जो अनी, इसका जो संबंध हो जाएगा, जो बिंदु है उसका महिपाल से संबंध हो जाएगा पुत्री यानी कि ग्रैंड डॉटर, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा ग्रैंड डॉटर। अगला प्रश्न है Himachal_Gk से, who among the following ruler of Bushahr made Rampur his capital. Bushahr के निम्नलिखित में से किस शासक ने रामपुर को अपनी राजधानी बनाया? तो दोस्तों बुशहर का शासक था राम सिंह, जिसने अपनी राजधानी को, राजधानी रामपुर को बनाया था, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा राम सिंह। और दोस्तों बुशहर रियासत की स्थापना करी गई थी प्रद्युम्न के द्वारा। अगला प्रश्न है, the Gujjar in HP are the descendants of. Himachal Pradesh में गुज्जर किसके वंशज हैं? तो दोस्तों गुज्जर वंशज है हिमाचल प्रदेश में हूणों के, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा हूण। अगला प्रश्न है, the upper house of Indian parliament is the known as. आपको बताना है भारतीय संसद का ऊपरी सदन क्या कहलाता है। दोस्तों भारतीय संसद का जो ऊपरी सदन है उसको राज्यसभा कहा जाता है, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो निचला सदन है उसको लोकसभा कहा जाता है। लोकसभा का वर्णन जो है वो अनुच्छेद इक्यावन में है दोस्तों, और जो राज्यसभा है इसका वर्णन है अनुच्छेद अस्सी में। अगला प्रश्न है, the seventy three constitutional amendment deals with. तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है। तो दोस्तों तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है वो संबंधित है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है पंचायती राज से, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों आपके लिए प्रश्न है, कब हुआ था तिहत्तरवां संविधान संशोधन? अगला प्रश्न है, भारत के किस एकमात्र राज्य में समान नागरिक संहिता है? तो दोस्तों जो कॉमन सिविल कोड है वो है भारत के गोवा राज्य में, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अनुच्छेद चौतालीस में दोस्तों इसका वर्णन है। अगला जो प्रश्न है, ये जो प्रश्न है दोस्तों अगले साइंस से हैं। प्रश्न है, tea will cool most easily in. आपको बताना है दोस्तों चाय सबसे शीघ्र ठंडी होगी, तो किसमें चाय सबसे शीघ्र ठंडी होगी? तो चाय दोस्तों ठंडी हो जाएगी मेटल कप में, धातु के कप में, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, a fertiliser which naturally occurs in some rocks is. कुछ चट्टानों में प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला उर्वरक है।
दोस्तों कुछ चट्टानों में जो प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाला उर्वरक है वो है सुपर फॉस्फेट। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, सुपर फॉस्फेट। अगला प्रश्न है, cotton seeds are dispersed by, कपास के बीज किसके द्वारा प्रकीर्णित होते हैं? दोस्तों जो कॉटन होता है, कपास होता है, इसके जो बीज हैं वो प्रकीर्णित होते हैं वायु के द्वारा, विंड। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, वायु। अगला प्रश्न है, butter is a good source of, मक्खन उत्तम स्रोत है। तो दोस्तों मक्खन जो है उत्तम स्रोत है विटामिन ए का, ऑप्शन ए से है वो सही हो जाएगा, विटामिन ए। और दोस्तों जो विटामिन ए है इसका जो रासायनिक नाम है वो है रेटिनॉल, तो आपने याद रखना है। और विटामिन बी वन का है थायमीन और सी का है एस्कॉर्बिक एसिड। अगला जो मुख्य प्रश्न है, हाथी घास पाई जाती है, तो आपको बताना है दोस्तों जो एलिफेंट ग्रास है वो कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है दोस्तों सवाना क्षेत्र में, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो सवाना ग्रासलैंड है ये पाए जाते हैं दक्षिण अफ्रीका में। अगला प्रश्न है, which of the following rivers Africa महाद्वीप में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, which of the following rivers does not emerge out of the Terai region. आपको बताना है इनमें से कौन सी नदी जो है वो तराई क्षेत्र से नहीं निकलती है। तो दोस्तों तराई क्षेत्र वो क्षेत्र है जो शिवालिक पर्वत जो है उस एरिया के क्षेत्र को तराई क्षेत्र कहा जाता है और इनमें से जो यमुना नदी है वो तराई क्षेत्र से नहीं निकलती है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यमुना नदी जो है ये निकलती है यमुनोत्री से, हिमालय पर्वत से, हिमालय पर्वत का जो ऊपरी हिस्सा है उससे निकलती है ये। अगला प्रश्न है, which state is associated with the Mayurakshi canal project. आपको बताना है कौन से राज्य में मयूराक्षी नहर परियोजना से संबंधित है, यानी कि मयूराक्षी परियोजना जो है कौन से राज्य में है। तो ये है दोस्तों वेस्ट बंगाल में, यानी कि पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, वेस्ट बंगाल। अगला प्रश्न है, fuel used in atomic pile is, atomic pile में प्रयुक्त ईंधन है। तो दोस्तों जो न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं उसमें जो ईंधन प्रयुक्त किया जाता है वो किया जाता है यूरेनियम। तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, यूरेनियम। अगला प्रश्न है, which of following is not a Indus valley site. आपको बताना है इनमें से कौन सा सिंधु घाटी स्थल नहीं है। तो दोस्तों कालीबंगन, धौलावीरा और आलमगीरपुर जो हैं ये सिंधु घाटी स्थल हैं, लेकिन मैंगलोर नहीं है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which is the Upaveda of Samaveda. Samaveda का उपवेद कौन सा है आपने बताना है। तो दोस्तों जो सामवेद है इसका जो उपवेद है वो है गंधर्व वेद, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और इसके जो रचनाकार हैं वो है भरत, भरत मुनि। और आयुर्वेद जो है दोस्तों ये ऋग्वेद का उपवेद है। अगला प्रश्न है, Where was the capital of Kashi Mahajanapada? Kashi Mahajanapada की राजधानी कहाँ थी? तो ये थी दोस्तों वाराणसी, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और वैशाली जो थी वो थी ब्रिजी महाजनपद की। अगला प्रश्न है, which is a sect of Jainism? कौन सा जैन धर्म का संप्रदाय है? तो दोस्तों जैन धर्म के दो संप्रदाय थे, दिगंबर और श्वेतांबर। तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, ए और बी दोनों। और जो बौद्ध धर्म है उसके थे महायान, हीनयान, वज्रयान। अगला प्रश्न है, which one one among the following fuels is used in gas welding? आपको बताना है कौन सा ईंधन गैस वेल्डिंग में प्रयुक्त होता है इन ऑप्शन में से। दोस्तों जो गैस वेल्डिंग होती है उसमें एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, एसिटिलीन। अगला प्रश्न है, which one among the following substances evolve heat when dissolved in water? निम्न में से कौन सा पदार्थ जब पानी में घोला जाता है तब ऊष्मा उत्पन्न करता है? तो दोस्तों जो क्विक लाइम है, अनबुझा चूना है, इसको जब पानी में घोला जाता है तो यह हीट उत्पन्न करता है। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, क्विक लाइम। दोस्तों अगर आपको बैकग्राउंड में थोड़ी सी नॉइज़ या फिर म्यूज़िक सुनाई दे रहा है तो क्षमा चाहता हूँ। यहाँ पर पास में ही एक मंदिर है और शिवरात्रि आ रही है तो वहाँ पर भजन लगाए हुए हैं, तो क्षमा करना। अगला प्रश्न है, the sex of a new born baby is determined by the chromosome inherited from the. नवजात शिशु का लिंग डैश डैश से वंशागत गुणसूत्र से निर्धारित किया जाता है। तो दोस्तों यह जो निर्धारित होता है वो होता है पिता पिता के गुणसूत्र से। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है इंग्लिश से, meaning of the idiom fling away. तो आपको इस इडियम का मीनिंग बताना है। तो दोस्तों फ्लिंग अवे इडियम है, इसका मीनिंग हो जाएगा to throw aside violently, option C सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, a single word substitute for a person who lives by himself is. तो आपको बताना है दोस्तों, a person who lives by himself उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है रेक्ल्यूज, यानी जिसे संन्यासी कहा जाता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है वायलेंट की। तो वायलेंट की जो करेक्ट स्पेलिंग होती है ऑप्शन बी सही हो जाएगा, वायलेंट इस तरह लिखा जाता है। अगला प्रश्न है, मनुष्य का भाववाचक आपको बताना है, मनुष्य का भाववाचक शब्द क्या है? तो दोस्तों मनुष्य का जो भाववाचक शब्द बनेगा वो बनेगा मनुष्यता, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, मनुष्यता। अगला प्रश्न है, आपको अंग का पर्यायवाची बताना है। अंग का पर्यायवाची क्या होगा? ऑप्शन है पावक, चमू, कलेबर या फिर अनल। तो दोस्तों जो अंग है इसका जो पर्यायवाची शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा कलेबर, ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, कलेबर।
अगला और अंतिम प्रश्न है दोस्तों, आपको शुद्ध शब्द बताना है अनुसरण का जो अनुसरण है वो किस तरह लिखा जाता है। तो दोस्तों जो अनुसरण है वो लिखा जाता है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, अनुसरण जो है वो इस तरह लिखा जाता है। तो दोस्तों ये आज का Mock Test आपका कंप्लीट हुआ है। आप कमेंट करके बताएं आपके 45 में से कितने प्रश्न सही हुए। अगर आपके दोस्तों 35 प्रश्न सही हुए होंगे या फिर 30 तक भी आपके प्रश्न सही हुए होंगे तो दोस्तों आपकी तैयारी जो है वो सही दिशा में है दोस्तों। और अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आया, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसे शेयर भी करें। और बहुत ही जल्द मिलते हैं कल नेक्स्ट की वीडियो में, तब तक बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।